दिल्ली की एनडीए सरकार ने काम करना शुरू कर दिया है, पर दूसरी तरफ़ उसके सहयोगी दलों और सबसे बड़ी पार्टी भाजपा के लिए बीच आपसी तकरार थमने का नाम नहीं ले रही। खासतौर से महाराष्ट्र में उसके साथी एकनाथ शिंदे की शिवसेना और अजित पवार की एनसीपी ने उसके खिलाफ मोर्चा खोल रखा है। वहीं बिहार में भी दबी ज़ुबान से लोग नीतीश के आंध्र प्रदेश के सीएम चंद्रबाबू नायडू के शपथ समारोह में न पहुँचने पर कहना शुरू कर दिया है कि सीएम नीतीश और भाजपा के बीच सब ठीक नहीं है। उधर संघ के बयानों और नीट परीक्षा मामले में सहयोगी दल बीजेपी पर दबाव बना रहे हैं। विपक्ष भी हमलावर हो गया है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा है कि मोदी की तीसरी बार की सरकार अल्पमत की वजह से जल्द गिर जाएगी। वहीं कई अन्य नेताओं ने भी सरकार के भविष्य पर सवालिया निशान लगाना शुरू कर दिया है। लोकसभा चुनाव के रिज़ल्ट आने के बाद कांग्रेस के हौसले मज़बूत हो चुके हैं। भले ही एनडीए सरकार ने गठबंधन भले ही एनडीए गठबंधन ने सरकार बना ली हो, मगर इंडिया गठबंधन दो सीट जीतने में कामयाब रही। भाजपा को नीतीश कुमार की जेडीयू और चंद्रबाबू नायडू की टीडीपी के सहारे सरकार चलानी पड़ रही है। मल्लिकार्जुन खड़गे ने मोदी सरकार और भाजपा पर निशाना साधा है। खड़गे ने कहा है कि एनडीए की सरकार कभी भी गिर सकती है, उन्होंने एनडीए सरकार की गलती से बनी है। मोदी जी के पास जनादेश नहीं है, ये अल्पमत की सरकार है, ये सरकार कभी भी गिर सकती है। हम चाहते हैं कि ये चलती रहे, देश के लिए ये अच्छा हो, हमें देश को मज़बूत बनाने के लिए मिलकर काम करना चाहिए। लेकिन हमारे प्रधानमंत्री की आदत है कि वो किसी चीज़ को चलने नहीं देते। आरजेडी प्रवक्ता एजाज अहमद ने खड़गे के बयान पर अपनी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि खड़गे सही कह रहे हैं, जनादेश मोदी सरकार के खिलाफ था, मतदाताओं ने उन्हें स्वीकार नहीं कर लिया। तो इस तरह से मोदी सरकार के एक हफ़्ते बनने के बाद अब तमाम तरह से सवाल उठने लगे हैं कि मोदी सरकार ठीक नहीं है और ये सही से नहीं चल पाएगी। इस तरह की ऐसी तमाम खबरों के लिए बने रहिए मेरे साथ। नमस्कार।